मैं डॉक्टर हकीम असलम जावेद वर्ड ओफ यूनानी चैनल से आप हमारे चैनल वर्ड ओफ यूनानी विध हकीम असलम जावेद को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईए और इसकी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके यूनानी को घरगर तक पहुचाने में हमारी मदद कीजिए हमारी हेल्प कीजिए धन्यवाद आज हम बात करना चाहते हैं ऐलोवीरा के सहत और खुब्चूर्टी से मतालिक क्या फाइले होते हैं ऐलोवीरा जो है बहुत अच्छी यूनानी जड़ी गूटी जिसको कहा जाता है सदियों से मुक्तलिफ शिकायात में बतोर ईलाज इस्तमाल की जाने वानी ऐलोवीरा धी कवार एक उद्रगी जड़ी बूटी है इसके इस्तमाल से बगएर किसी नुक्सान के बेशुमार फवायद हासिल किया सकते हैं अलोवीरा सेहत में इदाफे जिल्द और बानों की खुश्चूर्थी बढ़ाने के लिए नियायत मुफीक पौदा है अलोवीरा को कवार गंद के नाम से भी जाना जाता है अलोवीरा को करिश्माती पौदा खरार दिया जाता है इसमें विटाविन C, A, E, B12 और पुताजित मिनर्स भी पाई जाते हैं बालों और जिल्द की खुश्चूर्थी बढ़ाने में कितना माविन है ये जानकर आपको भी इसका पौदा अपने घर है घर में आज ही लगाने पर मजबूर होना पड़ेगा अलोविरा जैन में एमिनो एसिट्स पाई जाते हैं जिसके सबब इसके इसके इस्तमाल से जिल्द खुदरती तोर पर मॉस्चराइज रहती है और जुरियों के बनने का अमल सुष्थ हो जाता है इसके पौदे में मौझूदा अमिनो एसिट्स और कॉम्पलेक्स कार्वो हाइडेट्स मिलकर जिल्द के लिए एक मुफीद हाइडर्टिंग एजेंट बनाते हैं जिसके सबब अलोविरा के इस्तमाल से जिल्द हाइडेटिड रहती है विटामिन सी, ई और बीटा कैरोटिन की मौझूदगी से जिल्द के खुलिये सेहत मज होते हैं और चेहरे की जिल्द से जुर्यों का खात्मा हो जाता है अलोविरा बगएर किसी चिकनाट के इस स्किन को मौस्चराइजर भी रखता है और बहतरीन और खुदरती सन स्क्रीन है अलोविरा के इस्तमाल से जखम जल्दी भर जाते हैं जबके इसका इस्तमाल चेहरे पर जिल्द पर गहरे निशानात भी नहीं पढ़ने देता जल्द के जल्ने की सुरत में भी बार बार अलोविरा जल्द को लगाने से जखम जल्द चीक हो जाता है अलोविरा के इस्तमाल जल्द में क्लाजिन की मिगदार को बढ़ाता है जिसके समा मतासिरा जल्द को जल्द से जल नए खुलिये बनाने में मदद मिलती है बालों का ज़ड़ना आजकल हर दूसरे फर्द का मसला है ज़ड़ते बालों को रोकने के लिए एलवीरा का इस्तमाल नहायत मुफीद है एलवीरा में मुझूदा प्रोटोलाइ्टिक एंजाइम्स मतासिरा बालों के खुलियों की मरम्मत करने में मदद देता है और बाल तूटने या बिज़ाने की बजाए सेहतमन दोरा शुरू हो जाते है एलवीरा के लिए खुद्रती कंडिशनर भी होता है एलवीरा के इस्तमाल से सिर्की जिल्ग से खारिश खुश्की का भी खात्मा हो जाता है डाइट की हुए बालों के लिए अलुविरा के जहल हकते में दो बार इस्तमाल करने से बालों की कुझती चमक और मुझाय हुए रूखे बालों में जान आ जाती है अलुविरा पेट की चर्बी कम करने में बहुत बददगार होता है बहुत महाविन होता है जिस्मानी वजन में कमी के ख्वाइश बंद अफराद ऐलोविरा को बतोर मश्रूब रोजाना सुमा नहार पेट इस्तमाल कर सकते हैं जब कि ये आमल राज सोने से ख़वी किया सकता है जिस्मानी वजन को कम कर रहे हैं प्रसूब पेट की चर्वी एक माँ के अंदर अंदर गलाने के लिए एलोविरा के तीन से चार इंच के टुकड़े टुकड़े से सफेद लेसदार मौाद निकाल कर एक अदर खीरा एक इंच अदरत चंद हरे धनिये की पत्कियों के साथ पीस कर पी लेना चाहिए जायका बहतर बनाने के लिए इसमें लीमू का रस या फिर कोई और सब्जी जैसे बंद घुबी और गाज़त भी इस्तमाल किया सकता है अलोविरा को बगए कोई सब्जी शामिल किये सादे पानी में पीस कर भी इस्तमाल किया सकता है इसके जेल का बरहिरास्त इस्तमाल मेटाबॉलिसंगी तेज़ करता है, वजन में कमी का सिब्स बनता है, कामर के गर्ध जम्मी चर्वी बिगलाता है, कब्स से बचाता है, कोलेस्टेल की सतह मुत्माजिank बनाता है, जोडों के दर्ज से निजात दिलाता है और जहरीले माध् जहां बेश्मार हुआत का हामिल है वहीं से बराहरास खाने या इसका मश्रूब बनाकर पीने से पेट के गिर्द जमी जिद्दी चर्वी जायर हो जाती है और मजमूई वजन में कमी भी आती है जिसमानी वजन में कमी के खुआश्मार अफराद इसे बतौर मश्रूब रोजाना सुबह नहार वो इस्तमाल कर सकते हैं तो इस से मालूब हुआ हमें कि ऐलोविरा जो है या घीकवार जो है एक बहतरीन नहायत ही मुफीद जड़ी बूटी है जो बहुत तरीके से युनानी दवाओं में इस्तमाल की जाती है एलोविरा जैल भी मुझूद है आप इस्तमाल कर सकते हैं मुखतलिफ कंपनी जो है इसको बनाती है इसके अलावा जो है एलोविरा जैल जो है वो आप चेहरे पर भी लगा सकते हैं कॉस्मेटिक आइटम भी होता है और हर्बल कॉस्मेटिक चीज है तो एलोविरा जो है हम हुआ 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 है